और दोस्तों, आप सबका कृषि इंफो चैनल में स्वागत है। आज हमारा टॉपिक बारिश होते है तो हमें टमाटर के फ़सल में कौन सा स्प्रे लेना चाहिए दोस्तों? तो इस बात पर हमने कृषि इंफो चैनल पर पहले एक वीडियो बनाया है दोस्तों। आप ऊपर दिख रहे लिंक पर जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। तो लेकिन यह बात आती है दोस्तों, अगर बारिश के साथ ओले भी गिरते हैं तो हमें कौन सा स्प्रे लेना चाहिए, इस बात पर आज हमारा टॉपिक होने वाला है। तो वीडियो शुरू होने से पहले दोस्तों, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो दोस्तों, जब हमारी फ़सल पर ओले गिरते हैं तो फ़सल वैसे बहुत ख़राब हो जाती है, लेकिन आपकी फ़सल पर वो बारिश के साथ ओले गिरने पर भी आपकी फ़सल ज़्यादा डैमेज नहीं हुई है, काफ़ी अच्छी है तो उस टाइम पर आप उसको स्प्रे लेकर अच्छी कर सकते हो। तो इस बारे में हम बात करने वाले हैं दोस्तों। तो ओलों की वजह वजह से हमारे फ़सलों पर जो डैमेज आता है दोस्तों तो उसके लिए हमें सबसे पहले जो स्प्रे लेना है, वो हाइड्रोजन पेरोक्साइड के कंटेंट वाले प्रोडक्ट का। जैसे कि मैं आपको बताने वाला हूँ माइक्रोसिल के बारे में। तो दोस्तों, इस प्रोडक्ट के इस्तेमाल से पहले आप हाइड्रोजन पेरोक्साइड का कार्य जान ले। तो दोस्तों, हाइड्रोजन पेरोक्साइड का कार्य और डोज के बारे में हम जानने वाले हैं दोस्तों। तो हाइड्रोजन पेरोक्साइड अल्जीसाइड, कीटाणुनाशक और पौधों पर सैनिटाइजर के रूप में के साथ ही कवकनाशक के, के रूप में भी कार्य करता है। यह हमारे पौधों में जो कवक की वजह से हो या उसी टाइप आप के अल्जीसाइड के वजह से हो, इन वजह से तैयार होने वाले फंगस को जगह पर ही ख़त्म कर देता है दोस्तों। उसी तरह से हमारे मिट्टी में रहने वाले फ्यूजेरियम हो या अदर कोई बुरशी हुई, उनको भी ये कंट्रोल कर लेता है। जब आप उसका स्प्रे कर रहे होते हैं उसी टाइम पर आपको इसका इस्तेमाल हमारे पौधों के निचले भाग पर यानी कि मिट्टी पर भी स्प्रे का इस्तेमाल करना है। पौधों का अच्छे तरह से स्प्रे तो कर ही ले आप लोग, लेकिन उस टाइम पर आप मिट्टी को भी अच्छे से छिड़काव कर ले, क्योंकि मिट्टी में रहने वाले जैसे जो भी फंगस होते हैं उन पर भी एक कार्य अच्छे से करता है। ये एक व्यापक स्पेक्ट्रम कवकनाशकी है। व्यापक स्पेक्ट्रम का जो बहुत ही सही कवकनाशक, बहुत सारी कवकनाशकी प्रजातियों को ये नष्ट कर देता है, इसलिए हम इसके सारे अच्छे रिजल्ट आते हैं दोस्तों। अगर हमारे पौधे में जड़ संबंधित बीमारियां हो, जैसे कि फ्यूजेरियम हो, फाइटोस्पोरा हो, राइजोक्टोनिया हो, इन सारे फंगस को भी ये ड्रिप के माध्यम से कंट्रोल कर लेता है दोस्तों। तो दोस्तों, जो हमने प्रोडक्ट बताया है माइक्रोशील का, तो इसमें जो कंटेंट आता है हाइड्रोजन पेरोक्साइड का वो 25 प्रतिशत और मेटेलिक सिल्वर जो आता है वो जीरो पॉइंट पंद्रह प्रतिशत। इसका जो स्प्रे के लिए जो प्रमाण है दोस्तों, उसका आपको लेना है दो एम एल प्रति लीटर, यानी कि आप अगर 200 लीटर का घोल बनाते हो तो आपको ये 400 एम एल लेने की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसके इस्तेमाल के बाद आपको दो दिन बाद एक और प्रोडक्ट का इस्तेमाल करना है, उसके बारे में हम बात करने, करेंगे दोस्तों। ये ट्रैक्टर ब्रांड का नया प्रोडक्ट आया है इजुकी नाम के नाम से। ये जापानी टेक्निक पर आधारित प्रोडक्ट है दोस्तों। ये बुरशीनाशक प्लस बैक्टीरियल नाशक भी है। इसमें जो कंटेंट आता है वो थिफ्लोजामाइड 26 परसेंट प्लस कासुगामाइसिन 6 परसेंट ऐसे फॉर्म में आता है दोस्तों। इसका इस्तेमाल हम रोगों के शुरुआती अवस्था में भी कर सकते हैं, रोग आने के बाद भी करते हैं तो भी ये काफ़ी अच्छे रिजल्ट देता है। ये प्रिवेंटिव में भी अच्छा कारगर साबित हुआ है दोस्तों। इस प्रोडक्ट की जो खास बात है वो ये है कि बारिश में ही इस, इसको इस्तेमाल करने के लिए बनाया गया है। ये प्रोडक्ट खास इसी वजह से डिज़ाइन किया हुआ है दोस्तों कि बारिश के दिनों में इसके अच्छे रिजल्ट आ सके। ये स्पेशली अगर बारिश होती है तो उस टाइम पर यूज़ करने के लिए बनाया गया है दोस्तों। तो दोस्तों इसका जो इस्तेमाल है आपका SPRAY के लिए जो प्रमाण है वो 200 लीटर के लिए आपको 150 ml का इस्तेमाल करना है दोस्तों। तो दोस्तों आप अगर ये दोनों SPRAY निकाल लेते हो तो आपके प्रोडक्ट ये दोनों SPRAY निकाल लेते हो तो आपके फसल को आप ख़राब होने से बचा लेते हो। ओले जब गिरते गिरते हैं तब उस टाइम पर हमें सबसे पहले हाइड्रोजन पेरोक्साइड का कंटेंट वाला ही SPRAY लेना है दोस्तों, और उसके बाद में दो दिन बाद आपको इजुक का SPRAY ले, इससे आपकी फसल भी ख़राब होने से बच जाएगी और अगली रूटीन हम आपको बताएंगे दोस्तों। तो तब तक वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि आप तक ऐसे अगली इन्फॉर्मेशन आ सके।